दोस्तों आप सभी का स्वागत है current affairs funda यूट्यूब चैनल पर। अभी जैसा कि आपने देखा IBPS PO के मार्क्स यहाँ पर अनाउंस हुए हैं, ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने अपना इंटरव्यू दिया था। अब इसके बाद में टेंशन काफ़ी ज़्यादा लोगों के माइंड में आ रही है कि मेरा Selection हो पाएगा नहीं हो पाएगा, मेरे मार्क्स तो इतने बन रहे हैं। मैं आपको एक छोटी सी चीज़ यहाँ पर बताना चाहूँगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो आपका होता है इंटरव्यू। ठीक है, कई बार आपने देखा होगा कि लोग ऐसे होते हैं जिनका मेंस में स्कोर एक डिसेंट रहता है बट इंटरव्यू में उनको इतने अच्छे नंबर नहीं मिल पाते। इस वजह से आप देख सकते हैं कि पॉइंट टू फाइव से, पॉइंट टू जीरो से, पॉइंट वन टेन से ऐसे लोग इनका Selection रुक जाता है। मैं आपको ये पूरा एनालिसिस बताऊंगा और लास्ट के दो सालों की कट ऑफ क्या फॉर्मेट में रही थी। पहले आप यहाँ पर देखिएगा कि ये IBPS PO मेंस की कट ऑफ है और 2023 की जो आपने कैटेगरी वाइज देखा होगा जनरल की कट ऑफ 63 है यहाँ पर, बाकी लेस देन 63 हर एक जगह पर है, एससी एसटी ओबीसी अगर आप इनकी यहाँ पर देखेंगे। अगर मैं थोड़ा सा और पीछे जाऊं तो 2023 के अलावा जो 2022 वाला सेशन था, 21-22 वाला, उसमें अगर आप देखेंगे कि जो कट ऑफ है वो आपकी है जनरल की 71.25 और अगर आप ये और पीछे जाएंगे एक साल और, तो वहां पर आप देखेंगे जनरल की कट ऑफ 80.75 थी। अब इन तीन सालों से इतना हम जरूर निकाल लेंगे कि वैकेंसीज का और फाइनल कट ऑफ का क्या रिलेशन यहाँ पर है। देखिएगा ये 2023-24 वाले सेशन में आप देख पा रहे हैं कि 225 नंबर में से 63 कट ऑफ गई है और यहाँ पर अगर हम नंबर ऑफ वैकेंसीज को देखें तो ये अभी 5500 हैं, ये रिपोर्टेड वैकेंसीज अभी तक हैं। बट हाँ, कुछ ऐसे बैंक हैं जिन्होंने नॉट रिपोर्टेड दिया है और 1 अप्रैल आते ही आप देख पाएंगे कि आईबीपीएस को वो अपनी वैकेंसीज रिपोर्ट कर देंगे। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पर एक हमें डिसेंट नंबर ऑफ वैकेंसीज का इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है और ये आंकड़ा हो सकता है कि लगभग 6600 से लेकर 7000 के बीच में भी पहुंच जाए। अगर ये पहुंचता है तो हमें फाइनल कट ऑफ में और रिडक्शन देखने को मिल सकता है। ठीक है, अभी मैं आपको फाइनल कट ऑफ भी बताऊंगा, आउट ऑफ 100 जो है वो किस फॉर्मेट में यहाँ पर रहती है। लेकिन अगर आप इस 23-24 सेशन से पहले जाओगे, 22 और 23 में, तो वहां पर देखिएगा 71.25 थी और हमारी वैकेंसीज थी 7400। ठीक है, अगर आप उससे भी एक साल और पीछे जाओगे तो यहाँ पर वैकेंसीज तो कम थी लेकिन कट ऑफ आप देखिएगा 80.75, ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। ठीक है, अब मैं आपको एक फाइनल चीज़ बता रहा हूँ जो आज के टाइम पर आप रियलिस्टिक मोमेंट पर देख पाएंगे कि क्या कैसा चल रहा है। अगर मैं 22 और 23 और 21 और 22 ये दो सालों का लास्ट का डेटा उठाऊं तो आप देखिएगा अट्ठावन सौ वैकेंसीज पर सैंतालीस कट ऑफ है, यहाँ पर 7400 वैकेंसीज हैं, यहाँ पर 43.47 कट ऑफ में देखने को मिली है, ठीक है। देखो गाइज, जब वैकेंसीज कम होती हैं तो कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है, ठीक है, ये बात आपको पता होना चाहिए। बट अगर मैं इस वाले सेशन की बात करूं 21 और 22 की, तो यहाँ पर मुझे क्लियरली दिख रहा है कि 21 और 22 में जो आपकी वैकेंसीज 5809 है, तो यहाँ पर कट ऑफ आप देख पाएंगे मेंस की कट ऑफ 225 में से वो 80.75 थी। मतलब यहाँ पर लोगों ने अच्छा खासा स्कोर किया होगा और इस वजह से इनको शॉर्टलिस्ट करने के लिए जो कट ऑफ का एक रेंज है वो 80.75 पर क्लोज करना पड़ा था। लेकिन अगर आप एक साल और बात देखते हैं तो चौहत्तर सौ वैकेंसीज पर इन्होंने अनरिजर्व कैटेगरी कट ऑफ 43.47 यहाँ पर रखी। और अगर मैं 22-23 की बात करूं तो यहाँ पर जो मेंस की कट ऑफ है वो रखी गई थी 225 में से 71.25। देखो मैं आपको सीधा सीधा ये बताना चाह रहा हूं कि इस बार 23-24 की अगर मैं बात करूं तो आपने देखा कि जनरल कैटेगरी कट ऑफ 63 है, ठीक है। हमारी टोटल वैकेंसीज 5500 है, बट हाँ ये अभी आपकी बढ़ेंगी और बढ़ने को ये 1500 के आसपास भी आपकी इंक्रीज हो सकती है, क्योंकि कई बार इंटेंट आईबीपीएस को अच्छा मिलता है बैंकिंग की ओर से। और देखो जितनी भी वैकेंसीज अभी तक रिपोर्ट की गई हैं वो सारी टेंटेटिव हैं, मतलब पूरा पूरा राइट है हर एक बैंक के पास में कि अगर उसने हज़ार वैकेंसीज रिपोर्ट कर रखी हैं तो वो उन हज़ार को 300 कर दे और करने को वो उन हज़ार को जो है 1800 भी कर सकता है। तो ये कब पता चलता है, वैकेंसीज अपडेट होती हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक, ठीक है, क्योंकि 1 अप्रैल को तो आपका प्रोविजनल अलॉटमेंट यहाँ पर स्टार्ट होता है। तो मेरा कहीं ना कहीं पर जो फिगर निकल कर आ रहा है वो मैं यही कहूँगा कि लगभग 40 से 42 के आसपास में इक्वेशन सेट हो सकती है, ठीक है। अब देखो ये एक एजम्पशन है, होने को कट ऑफ जो है वो थोड़ी सी और ऊपर जा सकती है या फिर डाउन भी जा सकती है, लेकिन मेरा ऐसा मानना है ये एक डिसेंट स्कोर होगा। अगर आप मेंस की कंप्लीट 63 मेंस की कट ऑफ पर अगर आप बात करोगे तो उस पर मैं यही कहूँगा कि 40 टू 42 के आसपास में रहना चाहिए। दूसरा जो सबसे बड़ी चीज़ है, अभी कोई किसी को बोल देगा कि यार आप अपने मेंस के मार्क्स देखो, अगर आपके कट ऑफ से इतने ऊपर हैं तो आपका Selection हो जाएगा, अगर आपके कट ऑफ के इक्विवेलेंट मार्क्स आ रहे हैं तो आपका Selection नहीं होगा। ये चीज़ मैं कहूँगा बिल्कुल रॉन्ग है। आप ये देखिएगा कि 100 मार्क्स का आपका इंटरव्यू होता है, ठीक है, 225 नंबर का आपका मेंस का पेपर होता है। 100 मार्क्स में से अगर आपको पैनल ने बहुत अच्छे मार्क्स दे दिए, कई बार ऐसा होता है कि लोगों के पूरे पूरे नंबर भी मिल जाते हैं, ठीक है, मतलब मेरा कहने का मतलब है कि 90 टू 95% मार्क्स तक भी इंटरव्यू में मिल जाते हैं। तो उस सिचुएशन में अगर आपने 225 में कम स्कोर भी गेन करा है तब भी आपके यहाँ पर चांसेस क्रिएट हो जाएंगे। और जो वेटेज होता है 225, अगर आप मार्क्स की बात करोगे तो आपका 80% वेटेज यहाँ पर लिया जाता है, और जो 100 मार्क्स होते हैं इंटरव्यू के उनका 20% लिया जाता है। तो अगर आपको अभी कोई बोल दे कि आपके चांसेस कम हैं या फिर जिनका कट ऑफ से बहुत ऊपर है, देखो कट ऑफ से ऊपर वाले का तो एक्सेप्शनल केस है, उसको तो प्रायोरिटी मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन जो कट ऑफ से पाँच सात नंबर बारह नंबर इर्द गिर्द में चल रहे हैं, मुझे लग रहा है कि उनके चांसेस भी बनेंगे। बट ये कम्प्लीटली सरप्राइज है कि उनको कितने मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे। और एक चीज़ का आप और ध्यान रखना, मैं आपको बहुत ही रियलिस्टिक चीज़ बता रहा हूँ। मेरे कुछ स्टूडेंट्स ने लास्ट ईयर मुझे फीडबैक दिया था कि सर जब हमारा इंटरव्यू हुआ तो उस दौरान जो पैनल था ना वो बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर एंग्री हो रहा था, और उसने, क्योंकि कुछ लोग ऐसे थे जो ऑलरेडी क्लेरिकल में थे और वो जॉब कर रहे थे, ठीक है, तो क्लेरिकल में काम करने के साथ साथ में उन्होंने पीओ का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया और वो इंटरव्यू देने गए। तो जब वो इस चीज़ में गए तो वहाँ पर उन्होंने जो क्वेश्चंस पूछे नहीं वो जवाब दे पाए। फिर भी जब पैनल काफ़ी ज़्यादा उनके ऊपर एंग्री किया और झल्ला रहा था, बट जब स्कोर आया तो उनको इंटरव्यू में काफ़ी अच्छे मार्क्स यहाँ पर मिले हैं। तो ये मत आप सोच लेना कि कई बार मुझे मार्क्स अगर कम मिल रहे हैं, ठीक है, या फिर मुझे मार्क्स ज़्यादा मिल जाएंगे, तो ये कम्प्लीटली एक अजम्पशन है, ठीक है, जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। बट बिलीव ऑन योरसेल्फ, और मुझे लग रहा है कि आपको आने वाले टाइम पर एक अच्छी गुड न्यूज़ ज़रूर मिलेगी। और मेरा अजम्पशन यही कहेगा कि 40 टू 42 के बीच में नियर अबाउट हमारी फाइनल कट ऑफ जो है वो आ सकती है। बाकी देखते हैं। और हाँ, जो मार्क्स निकालने का इनका पैरामीटर होता है, आपके टोटल 100 में से आएंगे। ये जो कट ऑफ है ना, ये आउट ऑफ 100 में से है, ठीक है। तो 100 में से लेने का तरीका ये होता है कि 80 225 मार्क्स जो होते हैं उसका ये 80% ले लेते हैं, और जो 100 होता है उसका ये 20% ले लेते हैं। तो आप अगर कैलकुलेट इसको करना चाहें तो अपने 225 में से जो भी मार्क्स आपके आए आप उसकी मल्टीप्लाई कर देना 0.355 से, ठीक है। और जो 100 मार्क्स इंटरव्यू है तो जो आपके इंटरव्यू के मार्क्स आएंगे उसकी आप मल्टीप्लाई कर देना 0.20 से। जैसे मैं यहाँ पर एक छोटा सा एग्जांपल ले लूँ कि कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसके हंड्रेड मार्क्स आए हैं, ठीक है, सपोज कर लो उसके हंड्रेड मार्क्स हैं, ठीक है, 225 में से, तो उसको क्या करना होगा, point three double five into hundred यहाँ पर करना होगा। तो अगर आप हंड्रेड कर दोगे तो ये कितना आपका बन जाएगा, ये आपका हो जाएगा, आ, अगर आप हंड्रेड से इसकी मल्टीप्लाई सीधी सीधी कर दोगे तो ये आपका बन जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है, समथिंग थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। अब इसमें आपके जो इंटरव्यू के मार्क्स आए हुए हैं उसमें आप पॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर देना। अब इंटरव्यू में एज्यूम कर लो कि अगर आपको 80 मार्क्स उन्होंने दे दिए, ठीक है, तो 80 इंटू पॉइंट टू कितना हो गया, ये आपका हो गया 16 मार्क्स यहाँ पर। तो आप देख लेना कि 35 प्लस 16 ये आपके हो गए 45 और छः फिफ्टी वन मार्क्स, ठीक है। ये मैं एक केबल केबल एक केस ले रहा हूँ जो आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ चीज़ों को, तो इसका आप ये मत सोच लेना कि यार ऐसा ही हो जाएगा, ठीक है। कई बार चीज़ें अलग फॉर्मेट में जाती हैं, but right now I will say थोड़ा सा टाइम लो और एक अप्रैल को फाइनल रिजल्ट जब अनाउंस होगा तभी हमें एक्चुअल चीज़ें पता चल पाएंगी। तो स्टे ट्यून विद अस और आगे आपको और भी बहुत सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। So kindly subscribe this channel and stay with me. और current affairs funda के मोबाइल एप्लीकेशन को आप लोग डाउनलोड कर लेना, यहाँ पर आपको बहुत सारे कोर्सेज और बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी और आगे जो भी एग्जाम्स आएंगे उनके लिए मैं आपको प्रॉपर गाइड करता रहूँगा। Thank you so much guys once again.